May Might और Must बहुत क्लासेस देखी, लेकिन अभी भी आप कंफ्यूज हो, तभी तो यहाँ आए हो। लेकिन आप दूसरी वीडियो कभी नहीं देखने दूँगा, ये मेरा प्रॉमिस है। सबसे पहले हम बात करते हैं May, Might और Must के बारे में। ये है क्या? तीनों ही मॉडल वर्ब है और फ्यूचर के लिए है। किसके लिए? फ्यूचर के लिए। समझ में? जो भी काम आप फ्यूचर में करेंगे उसके बारे में ये है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक सेंटेंस लिखकर दिखाता हूँ, उससे आपके सारे डाउट क्लियर होंगे। मैं बताऊँगा, मैं बताऊँगा, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे गाइस? मैं बताऊँगा, इसको इंग्लिश में बोलेंगे I will tell. I will tell, simple. मैं बताऊँगा, I will tell. कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ? बिल्कुल भी नहीं होगा। हम प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, प्रॉब्लम होती नहीं है। मैं बताऊँगा, इसको बोलेंगे हम इंग्लिश में I will tell. अब आप बताओगे, इसकी भी पॉसिबिलिटी है। क्या क्या पॉसिबिलिटी है? हो सकता है आप बताओ या शायद आप बताओ, बड़ी कम चांस है कि आप बताओ, शायद ही बता पाओ आप, या ऐसा हो बहुत हाई चांसेस हो, आप तो जरूर बताओगे। तो इस तरीके से पॉसिबिलिटी के you know percentage के अकॉर्डिंग कितनी पॉसिबिलिटी है बताने की, उसके अकॉर्डिंग हम May, Might और Must का यूज करेंगे। अब ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या है, कंफर्म है कि मैं बताऊँगा। इसे हमने इंग्लिश में बड़े आसानी से बिना कंफ्यूजन के लिख दिया, I will tell. और अगर मैं इसमें एक वर्ड लगा दूँ कि मैं जरूर बताऊँगा, क्या जरूर बताऊँगा, अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आप श्योरली बताने वाले हो, हंड्रेड परसेंट। क्या? हंड्रेड परसेंट। तो हम इसे बोलेंगे I will tell surely. क्या बोलेंगे? I will tell surely. मैं जरूर बताऊँगा, I will tell surely. Surely का मतलब क्या है? मैं जरूर बताऊँगा। लेकिन अगर मैं चाहूँ कि मैं इस श्योरली को हटा दूँ तो मैं हटा भी सकता हूँ। पता है कैसे? मैं इस विल की जगह एक वर्ड यूज करूँगा जिसे बोलते हैं Must. क्या यूज करूँगा? Must. I must tell. I must tell. तो मैंने श्योरली को रिमूव करा, क्योंकि श्योरली कह रहा है कि मैं तो जरूर बताऊँगा, तो जरूर के लिए हम Must का यूज करते हैं। समझ में आया? मैं जरूर बताऊँगा, तो ये दोनों सेंटेंस सही है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, I will tell surely या I must tell. लेकिन यहाँ सेंटेंस छोटा है और ज्यादा इंटरेक्टिव लग रहा है, अट्रैक्टिव लग रहा है ना, अट्रैक्टिव। तो ये अट्रैक्टिव सेंटेंस है, मैं जरूर बताऊँगा, I must tell.
या फिर आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो I will tell surely. तो गलत कोई नहीं है, दोनों सही है, लेकिन मस्ट का यूज कब होता है? जब हम हंड्रेड परसेंट काम करने वाले हैं, जरूर करेंगे काम। समझ में आ गया? अब एक तो हंड्रेड परसेंट हो गया, अब इससे कम चांसेस हैं कि शायद मैं बताऊं। ध्यान से देखें, मैं जरूर बताऊंगा, जरूर से आप समझ गए मस्ट आ गया। शायद मैं बताऊं, शायद मैं बताऊंगा, शायद मैं बताऊंगा। तो आप ध्यान से देखें, शायद मतलब कम चांस है, शायद मैं बताऊंगा। तो आप इसे क्या बोलोगे? I may tell, I may tell, शायद मैं बताऊंगा, I may tell. शब्दों पे मत जाना, ऐसे भी लिख सकता हूं कि मैं बता सकता हूं, मैं बता सकता हूं। शब्दों पे मत जाना, क्योंकि सकता हूं तो can use करते हो, लेकिन ये दूसरा है, ये क्या है? मैं बता सकता हूं, मतलब यहां क्या है? पॉसिबिलिटी, पावर नहीं कि हाँ मैं बता सकता हूं, नहीं, यहां पॉसिबिलिटी है, मैं बता सकता हूं भाई, यहां मेरे पे भरोसा नहीं करियो, मैं बता सकता हूं, पॉसिबिलिटी है, कम है, बताऊंगा नहीं लेकिन बता सकता हूं, पॉसिबिलिटी है। समझ में आ गया? तो जब पॉसिबिलिटी कम हो तो आप क्या यूज करोगे? मे। इसका भी सेंटेंस का ट्रांसलेशन यही है, शायद मैं बताऊंगा या मैं बता सकता हूं, एक ही बात है। I may tell, ये पावर नहीं है कि मैं बता सकता हूं, I can tell, नहीं नहीं, ये पॉसिबिलिटी है, मैं बता सकता हूं, मुझ पर भरोसा मत करो। समझ में आ गया? अब अगर इससे भी कम चांसेस हैं, बहुत कम, मतलब ना के बराबर, तो आप बताओगे कैसे? ध्यान से देखो कि मैं शायद ही बताऊंगा। ध्यान से देखो, शायद ही, शायद ही मैं बताऊंगा। ध्यान से, तो जब बहुत कम चांस है तो बोलोगे I might tell, I might tell. अब माइट और मे में अभी भी कंफ्यूजन है, क्लियर करो। मैं बता सकता हूं, I may tell, I may tell. अरे मैं शायद ही बताऊंगा यार। ध्यान से देखो, मैं आपसे कहूं मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं, तो इसका मतलब क्या है कि हो सकता है मैं हेल्प कर दूं, पॉजिटिव, पॉजिटिव लग रहा है ना। मैं आपसे कहूं कि शायद मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं, इसमें आपको लग रहा है कि ये बंदा हेल्प कर देगा, आप बोलोगे I may help you. समझ में आ गया? लग रहा है कि बता कर सकता है बंदा। लेकिन अगर कोई ऐसे कहे आपसे, यार मैं तेरी शायद ही हेल्प करूं, आपको सुनते ही पता चल गया कि काम नहीं होने वाला। जब बहुत लो चांस हो रहे हो, मतलब वो शायद ही आएगा, He might come, शायद वो आए, शायद वो आएगा, शायद वो आ सकता है। पॉजिटिव वाइब आ रही है, तो शायद वो आएगा। He may come, वो आ सकता है। He may come, शायद वो आ जाए। He may come, positive है। लेकिन अगर ऐसा बोला जाए वो शायद ही आएगा, he might come, might मतलब भैया बड़े कम चांस। समझ में आ गया? अगर आपकी हंड्रेड परसेंट के काम जरूर होना है तो आप बोलोगे द काम मस्ट बी डन। कम चांस है, शायद काम हो जाएगा, तो द काम मे बी डन। काम तो शायद ही होगा भाई, मुझे लग नहीं रहा, बड़े कम चांस है, काम शायद ही होगा, तो काम माइट कम। समझ में आ गया? तो जब पॉसिबिलिटी ठीक ठाक हो तो हम फ्यूचर के लिए मस्ट का यूज करेंगे कि हाँ भाई जरूर होगा, टेंशन नहीं लेने का, मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा यार, I will help you या I must help you, दोनों चलेगा, कोई कंफ्यूजन नहीं। मैं शायद आपकी हेल्प करूंगा इस, तो I may help you guys, यार मैं शायद ही तुम्हारी हेल्प करूं, I might help you. Might का मतलब कि पॉसिबिलिटी बिल्कुल डेड है, मतलब बाय चांस हो जाए तो हो जाए, वरना मन से नहीं कर रहा है आदमी का। तो इस तरीके से हम लोग समझते हैं मे, माइट और मस्ट। I hope ये क्लियर हुआ है। अगर नहीं हुआ तो लिखो कमेंट में सर, क्या लिखोगे सर, रिपीट दिस क्लास या I did not understand. अगर समझ में आया तो लिखो I got it, मैं समझ जाऊंगा और ऐसी वीडियो आपके लिए अच्छी अच्छी बनाता रहूंगा। Thank you.